नवश्कार आप सभी का स्वागत है Competition Community में और संग्राम सीरीज के तहत एक महत्वपूर्ण सीरीज जो की आपका बहुत अच्छा नंबर लेकर आ सकता है और ये पेपर होता है आपका एसे एसे में आपने देखा होगा कि यहाँ पर आपको टोटल दो टाइप से एसे देखने को मिलेंगे एक जो होगा नैशनल इंटरनैशनल लेवल का यहने की राश्टी अंतर राश्टी स्तर के और एक जो होता है वो 36 गरिस्तर के राश्टी अंतर राश्टी स्तर के आपके वहाँ पर दो एसे से आपको लिखने के लिए मिलेंगे और यहां पर आपको चतिस गड़ इस तर में भी दो एसे आपको देखने को मिलते हैं हाला कि इन में एक option भी रहता है मतलब यहां पर तीन एसे दिया जाएंगे जिन में से दो पर आपको answer adding यहां पर करनी होती है पहले के तुलना में अभी जो एसे के जो marks हैं वो 50 marks के हो चुके हैं पहले आपके 100 marks को करते थे अभी 50 number का आपको एक एसे यहां पर लिखना होगा सरवाधिक जो चर्चित अगर मैं यहां पर बात करता हूँ 36 गर लेवल ऐसे की तो सबसे ज़्यादा जो question संभावित है जो पूछा जा सकता है अलग-अलग मुद्दो पर लेकिन उसका जो धूरी होगा उसका जो केंद्र होगा वो यही होने वाला है आपका हस्देव अरण्यवाला मामला इसमें बहुत सारी चीज़ें आपको पूछी जा सकते हैं कि बताएं विकास बना विनास पूछ सकता है आपको यह भी पूछ सकता है क्या हस्देव अरण्यका काटा जाना कितना हमारे लिए प्रासंगिक है हमसे यह भी question पूछा जा सकता है कि जैव वित्ता को किस प्रकार से वहाँ पर नुकसान होगा उसके भागौलिक रूप से संबंधित बहुत सारे प्रेशन यहाँ पर आपको बनाया जा सकते हैं मतलब यह है कि questions के आपके pattern अलग लग पूछ सकते हैं लेकिन उनकी जो धूरी है वो केवल एक जगा पर ठीकी होगी और वो होगा हस्देव अ क्यों वो चर्चा में था most of the time अगर यहां पर हम देखते हैं तो हमारे state level exam के जो एसे पूछे जाते हैं वो current पर अधारित होते हैं unlike UPSC में आप देखेगा तो कई बार वहां के जो एसे रहते हैं वो पुरानी चीजों को उठा कर भी पूछ देता है या सीधे सीधे अगर ह कैसे हमारे चर्चा में आई कैसे इन्होंने जो मीडिया के गलियारों में हमको इसको देखने को मिला और क्या क्या चीजें इस पर कवर करी गई हैं इस पर हम थोड़ा सा focus यहां पर करने के कोशिश करते हैं First of all आपको यहां पर बताना है कि 36 गड़ में विशेष रूप से महिलाओं और आदिवासियों ने इस मोमेंट को स्टार्ट किया जैसे उत्तरा खंड में चिपको मोमेंट स्टार्ट हुआ था सुंदरलाल बहुगुणा जी के नाथरेतों में वैसे ही 36 गड़ के इस हस्देव वाले रिजन में आपको यहां भी बताएंगे कि हस्देव शेत्र जो है वो कहां खाँ पर है और कौन-कौन सा जीला विशेष रूप से इसके अंदरगत आता है आप बिसिकली डिरिकली वहां पर स्टार्ट ना करें कि हस्देव और अर इन इन जीलों के अंदरगत आता है यहां यहां पर इसका विस्तार है आप बसा start ना करें, आप start हमेशा करेंगे current event को लेते हुए, कोई भी जो आपकी current की घटना होगी आप उसको पगड़ते हुए start करेंगे, ठिक, तो यहां पर सबसे पहले first of all, मैं आप लोगों को बताना चाहूंगा कि जो start हुआ था, जो moment start किया जा रहा है, पेड़ों को कटाई करी जा रही है, उन लोगों के खिलाफ इनोंने एक moment शुरू किया था, पैदल यात्रा, पैदल मार्च जो है वो शुरू किया था, सवाल यहां पर यह भी बनता है, सर यह महिलाओं की विशेज भूमिका का क्या लेना देना है, तो यह आप एसे लिख रहे हैं और अपने लिए content ready कर रहे हैं, तो इस content को आप भले main answer में ना लिखें, किन्तो आप अपने दिमाग में ज़रूर याद रखना, राश्ट्री वननिती 1988-1988 के तहट जो एक clause है, विभिन आपको वहां पे rules देखने को मिलेंगे, उसमें एक rule यह भी ह या यूँ कहें एक प्रावधान यहाँ भी दिया गया है कि वनों को बचाने के लिए महिलाओं को आगे आना चाहिए, या महिलाओं को आगे लाना चाहिए, तो हम उसी को ही follow कर रहे हैं, साथी साथ उसमें यहां भी लिखा है कि वनों के सरक्षन के लिए समय समय पर आंदलोनों को प्रोथसाहित करना चाहिए, मतलब किसी भी तरीके से यह illegal activity नहीं है, आंदलोन जो किया जा रहा है, शांती पूरवक तरीके से जो यह आंदलोन किया ज इस बात को विशेश रूप से ध्यार रखना है, चाहे तो अपने शब्दों में बया भी कर सकते हैं, कि वनों को सरक्षित रखना महिलाओं की प्रात्मिक जिम्मेदारी है, और महिलाओं को इस प्रकार के अंदलोनों में आगे आना सरवता अनुचित नहीं है, यह कि कोई भी चीज जब हम प्रोटेस कर रहे होते हैं, या किसी चीज का हम सपोर्ट कर रहे होते हैं, चाहे हम प्रोटेस की बात करें, जब हम किसी चीज को हाइलाइट कर रहे होते हैं, या ट्रेंड करा रहे होते हैं, सबसे अच्छा वाड होता है, ट्रेंट कराना, तो वहा तो कुछ चीजें जो होती है आप उसको नॉर्मल लिख सकते हैं इसमें कोई आपके लिए बाधा नहीं होगी तो यह आपने यहाँ पर इतना लिखने के बाद यह पॉइंट आपने खदम किया फिर थोड़ा सा महा सकते हैं कि किन किन संगठनों ने जो है इस पर अपना अथन दिखाया है राष्टे स्तर की संगठनों को आप विशे सुरूप से लिखेंगा 36 गड़ में सयुक तक किसान मोर्चा आपने सुना भी होगा कि जब किसान अंदुलन हो रहा था उस दावरान जो राकेस टिकैत हैं बिसिकली इसका जो लिट कर रहे थे तो भले आप न दुनिया जहान की चीज़े पता है तो सरकार की बारे में पता हुआ यह का ऐसा नहीं हो सकता संभवता होता है कि देखें जब आप उस समय अंसर लिख रहे हुते हैं आपका माइंड सट्ट क्या है नहीं है डवशें मैटर सामने योजो चेक कर रहा है वो किस विचार टा gave matter रखर करता है अब माल लेते हैं आप की जो विचार धारा है आप माल लेते हैं प्रो बीजेपी वाले हैं और एकडम गर याद रहो Congress Government ने ऐसा किया सामने जो चेक करने वाला व्यक्ति भी आपकी विचार धारा करें तो तो बहुत अच्चे से नंबर देगा लेकिन दोनों की विचार धा रहा है अगर miss match हो गई क्योंकि जब check करने वाला होता है तो वो number दे रहा होते हैं तो उस पर आप objection नहीं कर सकते कि आपने number क्यों काटा यहाँ पर Kuno National Park वाला असम में लिखके भी दो number पा जाता है फिर तो आप सही गलत लिखने की बाजूद आप क्या उम्मीद करेंगे इसलिए आप इधर उधर की बातों को या इधर उधर की जो भावनाय हैं उससे ग्रस्त ना हो और simple जो एक आपका तटस्त रविया जो रहते हैं जिसको हम neutral लिखें तो आप बिल्कुल neutral लिखें मतलब भले आपका विचार दारक ऐसा भी हो doesn't matter आप जो है ऐसे चीजे लिखें ताकि सामने वाले कोई लगने ची कि हाँ ठीक है इसने थोड़ा सब balance करते हों यहाँ पर लिखा है तो हमने राकेश ठीकेट का नाम यहाँ पर नहीं डाले बाकिया आप डालना है तो डाल सकते हैं चुंकि वो उतना political मुद्दा यहाँ पर नहीं बनता फिर भी आपको इस संस्था का नाम जरूर एड़ करना होगा संस्था जो है संयुक्त किस इसके बाद आपको यहाँ पर बताना है कि अलग अलग तरीकों से यहाँ पर विरोध किया जा रहा है और आदिवासियों ने दिसंबर 2021 से पद यात्र यानिकि यहाँ पर पैदल मार्च से स्टार्ट किया इन्फेक्ट रायपूर तक वो आए हुए थे वहां से चलकर राज अरचा कविशय बना हुआ है तो इस प्रकार से आपको यहाँ पर भूमी का बनानी है आप चाहे तो इसको और चोटा कर सकते हैं मैंने कोशिश करी है कि maximum चीजे में आप सब की के लिए यहाँ पर दे सकूं और maximum आप वहां पर अपना यूटिलाइज कर सके इसकी बाद हम च पुछा जा सकता है कि HACF आप इस चीज को भी विशेस रूप से ध्यान दीजे कि यह ना सिर्फ ऐसे के लिए बल्कि परियावरन वाले पार्ट में भी आपको अलग से कुश्चन पूछ सकता है दिरगउत्तरी प्रशने के रूप में आप यदि कोई ऐसे एक्जाम के तैय प्रशिया में फैला हुआ है जिसमें 23 कोल फिल्ड या कोल ब्लॉक यहां पर शामिल है अच्छा यह तो आपको पता ही होगा और यह सब बताने के अवश्यक्ता यहां पर नहीं होगी यह आपको स्वतह ग्यात होना चाहिए कि कोरभा वाला यह जो रिजन है आपका जो होती है थिकनेश जो होती हो काफी जादा होती है तो यह अपने को ग्यान रखना है इसके बाद यहां पर सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं कि 2009 में सरप्रथम यह बहुत इंपोर्टन है क्रोनोलोजी वेर इंपोर्टन यह आप को चीज लिख रहे हैं तो उसका क्रम चीज सालग है उसका सब्सक्राइब जिस का सही रहेगा उनका'mैट्यव और अच्छा तयार होगा जिनका स्टेस्च खराब हो जाएगा तो फिर आइटम आपका गड़वड़ा जाएगा तो इस बात का विश्य सुरुप से आपको ध्यान डखना है 2009 में स्टार्ट किया गया और इसको no go zone declare किया गया no go zone का मतलब होता है कि भई आप वहाँ पर नहीं जा सकते या किसी प्रकार की मानवी गतिविधी नहीं कर सकते अगेन मैं आपको यहाँ पर फिर से रिमाइंड कराऊंगा जब यह पार पर रहूंगे ते आपके दिमाग में दो सब्जेक्ट बिलकुल इर्द गिर्द आपके घुमने चाहिए राकर जिसको हम लोग बोल देते है और एक प्रसार राक्शित अर जिसपर हमसी भी प्रकार की मानवी गतिविधी को स्विकार यह नहीं करते वह आरक्षित हो जाता है, सरक्षित के अंदर कतम होता है, जिसमें थोड़ी बहुत हल्की फुल्की गतिविदियां यहाँ पर अलाव की जाती है, तो इस प्रकार के जो प्रोटक्ट करे जाते हैं, जिसको सरक्षित रखा जाता है, उसको हम नोगो जोन में रखते हैं, धिरे-धिरे कोईले की मांग बढ़ेगी और निसंदे कोईले की मांग बढ़ेगी, क्योंकि अभी भी भारत जो है, वो अपनी आवश्यक्ताओं के लिए, यानि कि उर्जा आ समस्या तो दोनों तरफ से सरकार को इस चीज के लिए जूजना पड़ता है, सरकार को इस चीज के लिए तयार रहना पड़ता है, यहां पर 2009 में नोगो जोन गोसीत किया गया, जैसे हमको डिमांड बढ़ी तो 2010 के आसपास, धीरे-धीरे हमने पी-ई-क-बी, अब यह पी- प्रशन यहां से क्या कर सकते हैं, हम यहां से कोईले की खुदाई कर सकते हैं, अब सवाल यह है, अगर आप कोईले की खुदाई करेंगे, तो आपको जंगल को काटना पड़ेगा, प्रशन यह है, क्या सर मैं बिना जंगल की कटाय किये, क्या कोईले को खोद नहीं सकता, य बिल्कुल वैसे ही सवाल है, सर क्या मैं जानवर को मारे बिने मैं चिकन नहीं खा सकता, मतलब यदि आपको चिकन खाना है तो मुर्गी को आपको मानना पड़ेगा, बात समाज आ रही है, सेम वैसी कहानी यहाँ पर भी है कि यदि आपको यह चीज़ करनी पड़ेगी, अगर हम वन भूमी को भी क्या कर रहे हैं, ट्रांसफर कर रहे हैं, स्थानांतरीद, आपने कई रेल से आपने देखे होंगे, इस्पेशली जापान वगरे में दिखाया जाता है, जब पेड़ों की कटाई करी जाती है, तो आस पास को गढ़्धा को खोदेते हैं, पुरे जड़ हुई है, या ऐसे शेत्र जिसके हमने बात कर रही थी, जहां पर वन नहीं है, हमने यहां पर क्या कर लिया है, हमने यहां पर वन लगा लिया, और जहां से हमको कोईला निकालना है, हमने यहां से कोईला निकालना है, यह किया जाना था, और जब हम सुलीशन में आएंगे, स सही धंक से नहीं हो पाया, ठीक है, अगें 2012 में फिर से P.E.K.B. कोईलव खजान के यहाँ पर परियावरन जल और जलवायू परिवरतन मंत्राले ने इसको मंजूरी दे दिया, Ministry of Environment, Forest and Climate Change ने यहाँ पर क्या किया, इसको permission दे दिया, ऐसे करते-करते यह जो मामला लगतार चला और फाइनली अभी जो हाल ही में, 2022 में Second Abundant जो किया गया था, यह आपका पहला वाला था, First वाला, 2012 यह ज़स्ट दस साल पहले, 2012 में जो किया गया था, यह पहला ब्लॉक था, और Second वाला जो किया था, वो Second, Sorry, 2022 में किया गया था, वो आपका Second वाला था, मतलब एक ही स्थान पे, यहनि कि हजदे वाली रिजन में ही, अलग-अलग स्टेजेस में कोल आवंटन के लिए, कोल आवंटन का मतलब कोईले खदान की, कोईले को खुदाई करने के लिए जो अनुमती दी गई, यह Second stage था, जो कि 2022 में किया गया, यही से मामला तुल पकड़ा, ऐसा नहीं कि प पकड़ा, अब सवाल यह है, बहुत सारे सियासी समिकरण आपको देखने को मिलते हैं, बहुत सारे यहाँ पर questions देखने को मिलते हैं, कि सर, यहाँ आपने कई बार देखा होगा, Congress की गॉर्मनेंट, BJP को बो रही है, वो Congress को बो रही है, लेकिन दोस्त, यहाँ पर दोनों की सहमति की बिना यह संभाव नहीं था, आप इस बात को समझें, आप किसी भी पार्टी के समर्तक हो, यहाँ पर कहीं ने कहीं गलतियां जो हैं, वो दोनों तरब से हुई है, यह यूँ कहें, जिम्मेदार जो हैं, कोई भी यहाँ पर दूत के धुले नहीं होंगे, कारण चीज़ आपने यहाँ पर देखी भी है, बहराल अगर हम दोशी अगर हम कहें, या प्रतम दृष्टया अगर हम यहाँ पर देखें, तो केंद्र सरकार जो होती है, सबसे पहले उसका यहाँ अधिकार, क्योंकि यह जो मंत्राले जो रहता है, जिसकी हमने यहाँ पर चर्च stages के हम बात करते हैं जिसको हम लोग जरली जानते हैं 15 इस足र पर जो अधिकार इनको दी methods के हम यहां पर बात करते हैं मैं हो इसे last में आपके लिए लेकर आए वाला हूऄ तो जिसको मैंने hold किया है आप चाहने तो वहां पर लिक सकते हैं लाश्ट में उसकी चर्चा जरूर करेंगे, ठीक, फिलाल हम यहाँ पर देख लेते हैं कि इनकी भगौलिक इस्तिति क्या है, अभी तक जो चीज हमने यहाँ पर देखी थी, यह घटना करम था, एक प्रकार से क्रोनलोजी था, कि हजदे मोमेंट स्टार्ट हुआ था, हजदे कि हम यहाँ पर बात कर रहे हैं, वहाँ शेत्र एक्चुली है क्या, या उसका नाम कैसे पढ़ा, या उसका क्या सिग्निफिकेंस है, उसका क्या महत्व है, क्या उसको इंपॉर्टेंस है, उसकी हम यहाँ पर बात करते हैं, तो जैसे कि तस्वीरों में यहाँ पर आप आना जाता है बेसिकली बड़ा जो शेत्र इसमें कोरबा के अंतरगत आता है और सरगुजा के अंतरगत कुछ जीले आपके सूरजपुर के भी इसमें शामिल हो जाएंगे तो तीन जीलों को मुख्य रूप से हकावर करता है तो जीलों के अंतरगत मैं बात कर लूँगा हजदेव नदी है और इस प्रकार से चलते हों है महा जील चलनकर की महाननदी मिल जाते तो हजदेव नदी का प्रभाई शित्र है हजदेव अरन्या रखा गया है तो यह बेसिक चीज है है most of the cases में हमको यहां देखने को मिलता है कि जो जंगल रहता है वो खंड-खंड में होता है जैसे उदाहरन के तौर पे यह एक जंगल हो गया उसके आद यहाँ पे बहुत बड़ा एक residential area है फिर एक जंगल हो गया फिर एक residential area है ऐसा नहीं जैसे आप जाएंगे आप चले जाएंगे धंतरी से आगे जाएं जगदलपूर रास्ते में तो वहां पर आपको खंड-खंड में जंगल देखने को लेंगे जैसे आपने धंतरी को पार किया थोड़े दूर जब आप आगे जाएंगे तो क्या बोलते हैं कांकिर के पहले आपको हल्का फूल का जंगल वाले area देखने को मिलेगा फिर कांकिर गाद फिर से थोड़ा सा normal हो जाता है फिर केशकाल की पास आपको मिलेगा फिर थोड़ा दूर आगे जाएंगे तो बस्तर वाले रिजन उतना ज़ादा dense आपको देखने को मिलेगा तो इमध्या भारत का सबसे बड़ा अखंडित जंगल शित्र है यहाँ पर विशेश रूप से साल और सागौन के जो पेड़ है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलते हैं इसके अलावा यह हाथियों के लिए एक महत्तुपूर्ण गली आ रहा है मतलब ए WII Wild Life Institute of India इन्होंने अपने हाल ही के जारी किये गए एक रिपोर्ट में कहा था कि विभिन प्रकार के जैसे यहाँ पर आप देख सकते हैं हजदे और अरणय में गोंड, लोहार, औराओ, कुर्वा जैसे लगभग 10,000 अलग अदिवासी लोग यहाँ पर निवास करते हैं इस आपकी जानकारी के लिए बता दें कि यह डेटा चोटे मुटे नहीं है 167 यानि कि more than 150 types of vegetation यहाँ पर है 1500 प्रकार से ज्यादा की बरस्पत्या मतलब आप समझें कि विभित्ता यहाँ ठीक ठाक पाई जाती है अच्छी तो नहीं बूलूँगा क्योंकि जो hotspot जैसे शेत्र ह रहते हैं वहाँ पर 1500 से ज्यादा सम्थिंग चाहिए रहते हैं यहाँ ठीक ठाक है इनमें विशेश रूप से आपको देखने को मिलेगा elephant है हाथी है भालू है सरिस्रिप यहनी कि बहुत सारे reptiles and all यह सारी चीजें आपको देखने को मिलेगी यहनी को उनका वो निवास है उनका native place है जब हजदे वरन ने काटा जा रहा थो तो आपने एक news देखा होगा जो दिल दहला देने वाला था रिदय विदारक था कि उसमें भालू के जो दो बच्चे रहते हैं जो बिछड जाते हैं और गाउं के किसी शेत्र में पाय जाते हैं तो यह जो घटनाय रहती ह है हमारे ंंदर तक आती है और हमको कहीं ने कहीं वो पुष्टि कि क्या अवाज ने उठा सकते हैं इतने सुर्व दो की बात करते हैं इसकी सरकार आगी यह बनेगा वो बनेगा फला ना अमका ढेंका हम इनके बारे में क क्यों नहीं सोचते हैं एक्रूली हमारा जीवन यहीं से आगे importance में आप देख सकते हैं जैसे हमने बात करी साल और जो महुआ यहां की important व्रिक्ष हैं और यह ना सिर्फ आर्थिक रुप से बलकि आध्यात्मिक रुप से जुड़े हुए है मतलब इनका सिर्फ आर्थिक महत्व नहीं है इनका आध्यात्मिक भी है और ध्यान समझेगा जब लोगों का religious या sentimental attachment होता है किसी चीज से जब लोगों की भावनात्मक जुड़ाव वहाँ पर होती है तो कहीं ने कहीं उनको आहत कर जाती है फिर आप बाकी जज़े से उनको नहीं समझा सकते क्योंकि जो sentiments होते हैं भावनाय जो होती है वो दिल से आती हैं अंदर से आती हैं तो यहाँ पर जो लोग है साल वुर्खष की पूजा भी करते हैं आपने सुना होगा सर्वना देवी की रूप में इसको मानते भी हैं तो पेड़ों को नोग देवता कर आप चाहें तो इसमें सर्वना देवी इंडॉल यह सारे points एड़ कर सकते हैं देखे ऐसे की खासियत यही होती है कि आपके जो traditional subjects होते हैं आप उनको value addition की तौर पर यहाँ पर आप ला सकते हैं और यहाँ पे जो 1500 प्रजाती हैं जिनमें से लगबख 18 प्रजाती जो है वो अस्तित्व में जूच रही है अपने अस्तित्व को लेकर अपने existence को लेकर बदाब आने वाले समय में वो बहुत जल्द गायब हो सकती है आप खुद देखे ना पहले जमाने में इतने सारे type पेड़ा आपको देखने को मिलते थे लेकिन अभी की समय में वो सारी चीज़ें आपको देखने को नहीं मिलेंगी वो सारी चीज़ें अभी हमारे लिए बिलकुल गायब सी हो चुकी है तो यह हमारे लिए बहुत बड़ी समस्य है हमारे लिए बहुत बड़ा challenge है तो यह इतना सब यह सब क्या है इसका importance है यह सब इसका महत्व है अब हम देखते हैं कि अब तक की जो सिथी है वो क्या चीज है अभी तो हमने basic इसके importance के बारे में देखा इस शेत्रक के बारे में देखा मैंने यहां पर जब इसका introduction पाड़ बताया था यहां पर भागौली के सिथी तो आप और भी चाहें तो बाकी चीजें लिख सकते हैं चत्तिसगड़ के संदरवा में चत्तिसगड़ में इतना जो लगभग चावाली स्पृतिर शेत्र है ठीक है यह हमारे पास जो है इंडिया के top 5 वन आवरन वाले शेत्र में हमारा जो ज़ाती है यदि आपके पास शब्दों की कमी है तब अदरवाइस जितना मैंने आपको content यहां पर दे रखा है यह more than enough है आप लोगों के लिए sufficient है ठीक है अब यहां पर अब तक की जो स्थिति हैं इनकी अभी का कुन जो condition है उस पर थोड़ा सा चर्चा करते है condition यह भाई क क्या हो चुका है काटा जा चुका है लगबग धाई लाक पेड़ अभी और काटे जाने हैं आपको मजाग लग रहा गये लगबग धाई लाक जिस पी ए की भी कि हम यहां पर बात करें थे तो जो पी ए के भी जो होता है परसा इस्ट और कांता बसन यह याद रखेगा क्यो को बार बार आप लोगों को पूस सकता है तो क्या है परसा इस्ट एंड कांता बसन ठीक है वो लोकल लाम जो रहते उसके आधार पर यह अधारित होता है तो परसास इस्ट एंड कांता बसन in को't खादानों के लिए जो है इसको अभी हाल ही में मंञूरी दी गई यह निका जो second आपके stage था 2022 में आपका दिया गया है उसके हम यहाँ पर बात कर रहे है दूसरा ये जो मंजूरी दी गई है ये किस के लिए दिया गया है कोईला खननन के लिए फिर से वही चीज है कोईला जब खननन किया जा रहा है यानि कि कोईला जब आप करेंगे तो कोईला को कहां पर आप भेजेंगे कोईला जाएगा पावर प्लांट में कौन से पावर प्लांट में जाएगा भाई ये निकाला कहां से जा रहा है चतिस गड़ से और जाना कहा है इसको राजस्थान के लिए राजिस्थान के कहा तो राजिस्थान का राजिस्थान राज्य विद्युत उत्पादन निगम बोले सर ये तो ऐसा लग रहे है कि राजिस्थान गवर्वर्मेंट का जी हाँ बिलकुल किन्तु इसका टाई अप हुआ है या यूँ कहें इन्होंने अडानी के साथ मिलकर क्योंकि ये अडानी समूद्वारा सिंचालीद अडानी जो कई वार आपने देखा होगा ना जैसे कि अपकरम के तोर पर कारिकरती तो यहाँ से जो विद्यत अच्पादन किया जाएगा राजिस्थान से जोकी डिर्टिक्ति कह सकते हैं इनके दोरा संचालीद है अडानी गुर्प्ते के दोरा यह यूँ हूँ मैं हमारे यहां से निकाला कोईला किसको जा रहा है अडानी को जा रहा है और अडानी देगा फिर राजिस्थान को यह यूं कहें है कि यह सब करने के बाद या यह सब करने के दोरान क्या-क्या challenges या क्या-क्या problems हमारे साथ आ सकते हैं तो अभी तक हम ने भूमी का वाला पड़ देख लिया current status यानी कि वर्तमान इसीति हमने यहाँ पर देख लिए अब हम देखने वाले समस्यां या challenges हमारे साथ क्या क्या होने वाला है यह problem से समस्या है सबसे पहले habitat destruction यनि की आवासिय विखंडन भाई जंगलों को काटो गिना तो सबसे पहले जितने पेड़ पॉधे जीव जनतु थे और वैसे यह वाला जो point है यह importance वाला जो point है वहीं से आपको देखने को मिलता है मतलब आ यह क्या हो जाएंगे यह लोग बेरोजकार हो जाएंगे ठीक है ना कई प्रकार से यहां पर आर्थिक और आपके समाजिक वहत्तों के पेड़ जुड़े हुए हैं परियावरन को नुकसान होगा ताप मान में व्रिद्धी होगी global warming बढ़ेगी और भी बहुत सारी समाजिक समस्या हैं आपको यहां पर देखने को मिलेंगी तो केवल उन्हीं चीजों को यहां पर as it is आपने यहां पर लिख देनी हैं हमने कहा कि हावासे विखंडन होगा यहां पर नश्ट हो जाएगा पेड़ पॉद्धों का घर नश्ट हो जाएगा इंसान और हाथी की बीच कॉ आप वापस आ जाएं environment में point है मानव वन्य जीव संघर्ष आपने देखा होगा और यह question आया भी है यदि देखा है तो आप comment करके जरूर बताना कि हाँ जी सर हमने यहां पर यह question देखा हुआ है ठीक है मेंस यदि आपने लिखा होगा या मेंस लिखने के लिए आप तयार क कर रहे होंगे या आप कभी मेंस लिखने वाले होंगे comment जरूर करिएगा क्या आपने यह वाला point देखा है नहीं देखा है तो आज जाके देखें आपने syllabus में और environment वाले में आप देखिएगा मानव वन्य जीव संघर्ष यानि कि human wildlife conflict करके एक topic है नहीं देखें तो जाके syllabus म और जादा मिलेगा एक report के according की भाई इंडिया में रहने वाले 100 में से एक हांथी कहां पर है 100 में से 36 गड में माल लेते हैं, इंडिया में 100 हाति, उनिमें से 1.36 में लो बमने किनतु 100 में से । 15 मरने वाले लोग 36 गड से हैं मतलब आप समझे हमारे पास टोटल यहां पर 284 की रिपोर्ट में 1% हाति 36 गड में लेकिन हाथिों के विए बाद 15 फिजिदी से जादा यहीं पर दर्ज करी गई है यहीं कि जो कॉंफ्लिक्ट हो रहा है वो अगर एक पशंट हाती है तो एक पशंट होना चीए कॉंफ्लिक्ट लेकिन यहां पर जादा हो रहा है इसका मतलब ही है कि भाई आपने हाथियों के रहने लायक जगा नहीं छ खोल जो है यह आपको जश्पूर तरब देखने को मिलेगा तो दोनों के बीच कॉर्डिडोर बनाने भी तो आपके लिए इंपोर्टेंट है यह बड़ी समस्या है ताप माने में वृद्धी होगी भाई देखिए अभी तक वहां पर क्या होता था उस शेत्र का टेंप्रे भी दर्ज करी चाहेगी आजीविका किनकी ट्राइब्स की जितने भी यहाँ पर ट्राइबल पेपल रहते हैं इनकी आजीविका यानिके लाइवलिवूर जो है वो प्रभावित होगा तो यह सारी की सारी समस्या है आने वाली है यदि इस विनाश को यदि इस प्रोसेस को नहीं रोका गया ठीक है आगे की राह क्या है आए थोड़ी से उस पर नजर डाल लेते हैं क्या चीज करी जा सकती हैं और क्या चीज हुई थी एक्चुली तो जैसे कि हमने बात करी थी कि पेशा मैं आपका बताने वाला हूँ पेशा का मतलब होता है पंचायत extension on schedule area मतलब ऐ ऐसे शेत्र जो की जनजाती बाहुल ये शेत्र हैं जहां पर आपके विश्री स्रुप से जनजातियां जादे रहती हैं वहाँ पर पेशा का act जो है वो लगाया जाता है इसके ताथ होता ये है कि इस कानून के तहथ बिना इनकी अनुमती के यहां के जमीन पर किसी भी प्र नुमती में कौन शामिल होंगे तो पूरे वहाँ पर ग्राम सभा के जो लोग रहते हैं वो शामिल होते हैं साथ ही साथ यहां भी एक आरोप लगाया गया था कि अडाने गुरुप ने कहा कि नहीं भई हमने तो इनकी अनुमती से शेच को लिया है यदि अनुमती से लिया ह होता तो इतने सारे जो लोग हैं वो आंदोलन के लिए क्यों आतें तो ग्रामीृडो का आदिवासियों का आरोप है कि यह जो है फ़र्जी तरीके से आपने ग्रामऽभा का वोटिंग कराया होगा या ग्रामसभा की बिटिंग या बैठा का आपने दिखाई होगी यह लोग हैं उनके घर विस्थापित हो जाएंगे शिफ्ट होना पड़ेगा और लगवग 844 एक्टियर के जो घना जंगल हो जाएगा पूरी तरीके से नष्ट हो जाएगा ठेक है बाकी क्या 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 चीज होंगे यह लड़ाई तब तक जारी रहेगी जब तक इस पर ए ले एक temporary रूप से यहां पर बंद किया गया है लेकिन आने वाले समय में मुझे ऐसा लगता है कि एक संगठन को विशेश रूप से आगे आना पड़ेगा दूसरा लोगों को इसके बारे में awareness लानी पड़ेगी जागरुक होना पड़ेगा तीसरा हम उर्जा के नविनिकृ संसाधनों पर अपनी जो निर्भरता है उसको बढ़ाएंगे ताकि इस प्रकार की जो गतिविधियां है पेड़ों की जो कटाई है वो कम हो सके क्योंकि हम जिस विकास की बात करते हैं वो sustainable development होता है सतत विकास होता है अर्थाद वर्तमान की पिढ़ी को ध्यान में रखते ह वर्तमान में progress करना ताकि आने वाले समय में किसी प्रकार से हमारे भविश्य में पिढ़ी को याने आने वाली पिढ़ी को नुकसान ना हो और जाते जाते आप अपना जो ऐसे होगा इसको इस प्रकार से conclude कर सकते हैं कोई भी एक quotation चाहे आप शुरुवात में रखें चाहे भयंकर होने वाले हैं गीता में भगवान श्रकृष्ण ने कहा है कि जो एक स्थिध्प्रग्य मनुष्य होता है जो एक मुनी होता है वो अपने आस-पास के परियावरण को अपनी सभी चीजों को देखता है वो अपने स्वाहित के लिए या स्वार्थ पूर्ती के लिए करता या दूसरों को परिशान नहीं करता उमिद करता हूं कोई मेरे द्वारा बताई गए यह जानकारी आप संतुष्ट होंगे संतुष्ट हैं तो आप कमेंट जरूर करें आपके वैल्यूबल कमेंट हमारे लिए बहुत इंपोर्टेंट होते हैं और हमारे साथ बने रहें क्योंकि हम ऐसे वीडियो साथ सभी के लिए लेकर आते रहेंगे जुड़े रहें बने रहें हमारे साथ कॉम्पेटिशन कम्यूटे के साथ तैंक यू सो मच छेहन